ऐसी भी एक बहू। सुबह का लगभग 10 बजे का समय था। पोस्ट ऑफिस में ज़्यादा चहल पहल नहीं थी। पोस्ट ऑफिस के मेरे कैबिन से पूरे की पूरी पोस्ट ऑफिस मुझे साफ दिखाई देता था। मेरी नज़र एक 40-42 साल की महिला पर गई। दिखने में सीधी सादी, प्रभावशाली व्यक्तित्व वाली, पहनाव से मध्यवर्गीय लग रही थी। जिस तरीके से वह ऑफिस के कर्मचारियों से बातचीत कर रही थी, मुझे उनके बातचीत सुनाई नहीं दे रही थी। उसके स्वभाव साफ झलक रही थी। थोड़ी देर बाद मैंने देखा तो वह बेचैन से बेंच पर बैठ गई थी। शायद उसे किसी का इंतजार था। इतने में पोस्ट ऑफिस की एक एजेंट आई। उस महिला ने एजेंट से कुछ बात की और एजेंट ने अंदर आकर मुझसे पूछा, सर इनके और डी मैच्योर हो गई है, लगभग 9,000 की रकम है, लेकिन शर्मा जी कहाँ रहे हैं कि अभी कैश नहीं है, 11 बजे बैंक खुलेगा पर ही तभी पेमेंट हो सकता है। सर मैंने पार्टी को बताया था कि मैं उनका पेमेंट जल्द ही करवा दूंगा। क्या कहीं से कैश बंदोबस्त हो सकता है? हालांकि इतनी रकम तो पोस्ट ऑफिस में रहती है, लेकिन पहले दिन बैंक की छुट्टी होने से आज कैश नहीं थी। मैंने शर्मा जी को बुलाकर उनसे बात की, लेकिन उन्होंने कैश उपलब्ध ना होने की बात ही दोहरा दी। एजेंट से उस महिला को 11:30 बजे तक इंतज़ार करने को कहकर मैं अपने काम में व्यस्त हो गया, क्योंकि बैंक खुलने के बाद कैश लाने में भी आधी घंटा तो लगेगा ही। थोड़ी देर बाद मैंने देखा कि एजेंट तो जा चुका है और वो महिला बड़ी बेसब्री से कैश लेने वाले लड़के का इंतज़ार कर रही थी। 11:35 को महिला लगभग रुआसी होकर मेरे कैबिन में आकर कहने लगी, सर मेरे बुजुर्ग सास है जो 85 साल की है, उनके खाने का समय हो रहा है, मुझे उन्हें समय पर खाना खिलाना है। कैश आने में और कितना समय लगेगा? अब लड़का आता ही होगा। उसे देखकर साहस से अनुमान लगाया जा सकता था कि उसके लिए एक एक मिनट कितना महत्वपूर्ण है। मैंने किसी बहू को सास को वक्त पर खाना खिलाने के लिए इतना बेचैन होते पहली बार देखा था। मेरा काम करने में मन ही नहीं लग रहा था। पूरा ध्यान उस महिला पर ही केंद्रित था। उसकी बेचैनी मुझसे देखी नहीं जा रही थी। सच बताऊं, यदि उस वक्त मेरे पास पैसे होते तो मैं खुद उसे अपने पैसे देकर वक्त पर रवाना कर देता। कैश आने पर मैं अपने पैसे ले लेता, लेकिन हाय रे किस्मत, मेरे पास भी इतने पैसे ना थे। मैंने उसे बुलाकर कहा, आप यहाँ पर साइन कर दीजिए ताकि कैश आने पर आपका उतना वक्त भी बचे। उसने साइन कर दिया और बेंच पर जाकर बैठ गई। 11:45 हो गए, लेकिन लड़का नहीं आया। अब उसका धैर्य जवाब देने लगा। वो मेरे पास आकर कहने लगी, सर मैं अब और इंतज़ार नहीं कर सकती, मेरा घर भी दूर है, खाना बनाने में भी वक्त लगेगा। मैं कल आकर कैश ले जाऊंगी। देखिए, आपने कर फॉर्म पर साइन कर दिया है, इसका मतलब है कि आपको कैश मिल गया है। कैश तो आपको अभी ही ले जाना होगा। अब वो कुछ ज़्यादा ही परेशान हो गई। 11:50 का को वो फिर मेरे पास आई। माफ़ कीजिए, मैं और इंतज़ार नहीं कर सकती, मैं जा रही हूँ। मुझे मेरी सास को वक्त पर खाना खिलाना है, चाहे इसके लिए मेरे इतने रुपए का नुकसान ही क्यों ना हो जाए। और वो सचमुच में चली गई। मैं और मेरा पूरा स्टाफ बेचैन होकर उसे जाते हुए देखता रह गया। मेरी पोस्ट मास्टर की नौकरी में यह पहले पहले केस था जिसमें ग्राहक को पैसे से ज़्यादा अपनी सास को खाना खिलाने की पड़ी थी। एक मध्यम वर्ग की बहू जिसके लिए 9,000 रुपये बहुत मायने रखते थे, पूरे 12 महीने थोड़े थोड़े पैसे जमा कर करके अपने राशि जुटाई थी। इतना सहजता से पैसे जोड़कर कैसे जा सकती है? हम सभी को यह बात समझ ही नहीं हो रही थी। आजकल ही नहीं तो प्राचीन काल से ही सास बहू का रिश्ता एक ऐसा रिश्ता कहलाता है जिसे ना चाहते हुए दोनों की निभाते हैं। आए दिन हम सास बहू के आन बान से किस्से पढ़ते सुनते रहते हैं। थोड़े दिन पहले ही मैंने न्यूज़ में एक वीडियो देखा था जिसमें एक बहू अपनी बीमार और बुजुर्ग सास को पीट रही, गैर मजदूरी में खूब मारती है। ऐसे में मुझे अपने कानों पर, अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था कि ऐसी भी कोई बहू हो सकती है जो सिर्फ सास को वक्त पर खाना खिलाने के लिए। मैं यह सब सोच ही रहा था कि उतने में वह महिला और कैश वाला लड़का दोनों एक साथ प्रवेश किए। हुआ यह कि जैसे ही वो महिला बाहर गई वैसे ही वो लड़का आते हुए दिख गया। हमने जल्दी से उसे कैश देकर रवाना किया। मुझे और मेरे पूरे स्टाफ को ऐसा लग रहा था कि जैसे हमने उस महिला को कैश सौंप कर बहुत बड़ा काम किया है। अभी भी जब भी वो घटना याद आती है तो आंखों देखी घटना होने के बावजूद भी विश्वास कर पाना कठिन होता है कि ऐसी भी कोई बहू हो सकती है।